दोस्तों आप सभी लोगों के साथ में ये प्रॉब्लम जरूर होती है कि आपका एक जीबी डेढ़ जीबी इंटरनेट डेटा है वो बहुत ही जल्दी खर्च हो जाता है, यानी कि आपका इंटरनेट डेटा दो से तीन घंटे के अंदर ही खर्च हो जाता है दोस्तों। और पीछे बाद में आपको अलग से रिचार्ज करना पड़ता है दोस्तों, उन्नीस रुपए का, तीस रुपए का जो भी रिचार्ज होता है अलग से डेटा पैक वाला रिचार्ज आपको करना पड़ता है। लेकिन मैं आज आपको एक ऐसे ट्रिक बताने वाला हूं जिससे दोस्तों आपका एक जीबी इंटरनेट डेटा पूरे दिन चलेगा। चाहे आप गाना सुनो, चाहे वीडियो देखो, चाहे आप कोई भी सोशल मीडिया ऐप चलाओ, आपका इंटरनेट डेटा खत्म ही नहीं होगा। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए, और यदि आप हमें फेसबुक इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो वहां भी आप हमें फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि आपको फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी वो सारी ट्रिक्स देखने को मिलेगी जो आपको यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलती है। तो चलिए दोस्तों करते हैं video स्टार्ट।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कुछ ट्रिक्स है वो बता देता हूँ। तो हमको यहाँ पे सेटिंग्स में जाना होगा, तो हम सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में जाने के बाद में आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में आप देखिएगा नीचे आपको जाना है और एक ऑप्शन दिखेगा दोस्तों अबाउट फ़ोन। अबाउट फ़ोन का ऑप्शन दिखता है, हम इस पर क्लिक कर देंगे और जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखिएगा आपको यहाँ पे सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन का ऑप्शन मिलता है। हम इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको बिल्ड नंबर का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको क्या करना है, इस पर सात बार ऐसे प्रेस करना है दोस्तों। इससे क्या है कि आपको डेवलपर ऑप्शन का फीचर मिल जाता है दोस्तों आपके फ़ोन में, क्योंकि जब मोबाइल नया नया होता है तो डेवलपर ऑप्शन का फीचर हमको नहीं मिलता है, हमको वहाँ पे बिल्डर नंबर पर सात बार प्रेस करना होता है तभी मिलता है। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, बैक में आ जाना है और बैक में आने के बाद में सिस्टम पे क्लिक करना है। सिस्टम में जाना होता है दोस्तों, और जैसे ही सिस्टम में जाओगे तो नीचे डेवलपर ऑप्शंस का ये फीचर आपको मिल जाएगा, हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको दो सेटिंग्स को यहाँ पे ऑन करना होगा दोस्तों। अब वो दोनों सेटिंग्स क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो हम यहाँ पे सेटिंग्स में जाएंगे, नीचे देखेंगे तो हमको एक ऑप्शन मिलता है, सबसे फर्स्ट नंबर का ऑप्शन है मोबाइल डेटा ऑलवेज एक्टिव। तो दोस्तों यहीं से हमारा जो इंटरनेट डेटा है ना वो यहाँ से खर्च होता रहता है, क्योंकि यहाँ पे मोबाइल डेटा हमेशा एक्टिव रहता है दोस्तों। आप यहाँ पे इसको ऑफ कर दीजिएगा। इससे क्या होगा दोस्तों कि अब आपका जो इंटरनेट डेटा है वो यहाँ पे हमेशा खर्च नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों बैकग्राउंड में आपको पता है बहुत सारे इंटरनेट डेटा खर्च होता है। अब यहाँ पे यदि ये हमेशा इंटरनेट डेटा चालू रहेगा तो दोस्तों खर्च तो होगा ही होगा, वो तो आप भी समझ सकते हैं। तो ये आपको बंद कर देना है, समझ रहे हो ना। अब आपको नीचे इसको स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पे आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आप देखिएगा आपको एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे हम जाएंगे और नीचे आप देखेंगे तो एक बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड लिमिट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक मिलेगा। तो दोस्तों इसका मतलब मैं बता देता हूं आपको कि दोस्तों मान लो कि आपने पाँच छः ऐप ऐसे ओपन कर लिए, क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया, इसके अलावा यूट्यूब ओपन कर लिया और इसके अलावा प्ले स्टोर भी आपने ओपन कर लिया। तो दोस्तों ये क्या है, अब ये ऐप आप देखेंगे, मैं आपको दिखा दूं, ये यहाँ पे इतने सारे ऐप ओपन है दोस्तों। अब ये क्या बैकग्राउंड में यहाँ पे इंटरनेट डेटा खर्च करते रहते हैं, वो कैसे, जैसे कि अभी मैं यहाँ पे प्ले स्टोर को यूज कर रहा हूँ, अब यूज तो मैं प्ले स्टोर को कर रहा हूँ, लेकिन जो ऐप ओपन है वो भी वहां पे इंटरनेट डेटा कंज्यूम कर रहे हैं, खा रहे हैं इंटरनेट डेटा को। तो आपको क्या है, आपको जो मैंने बताया था ना दोस्तों सेटिंग्स में, यहाँ पे ये स्टैंडर्ड लिमिट में होता है दोस्तों। तो आपको यहाँ पे या तो नो बैकग्राउंड प्रोसेस या एट मोस्ट वन प्रोसेस, इस पे क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पे वन प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे। इससे क्या है कि दोस्तों अब जैसे मैं सेटिंग्स यहाँ पे यूज कर रहा हूँ ना सेटिंग्स का ऐप, तो सिर्फ सेटिंग्स का ऐप ही इंटरनेट डेटा को खर्च करेगा। बाकी के ये जो अदर ऐप है प्ले स्टोर, यूट्यूब और ये क्रोम ब्राउजर, ये यहाँ पे इंटरनेट डेटा खर्च नहीं करेंगे दोस्तों। तो ये काम आपको करना है। अब इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे इसको हटा देना है, इन सबको यहाँ से हटा देना है। अब आप देखेंगे आपके फोन में कितने सारे ऐप है जो दोस्तों जो इंटरनेट डेटा से चलते हैं। लगभग यहाँ पे 90% ऐप तो ऐसे होते हैं जो हमारा डेटा कंज्यूम करते रहते हैं। तो आपको क्या करना है, एक एक ऐप में दोस्तों, एक एक ऐप में आपको जाना है। जैसे कि मैं यहाँ पे चला जाता हूँ और टेलीग्राम पे जाता हूँ, मैंने टेलीग्राम पे क्लिक किया। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, या तो आई बटन मिलेगा या फिर ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा। तो हम ऐप इन्फो पे क्लिक कर देंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आपको मोबाइल डेटा एंड वाईफाई का ऑप्शन मिलेगा, हम इस पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड डेटा, तो यहाँ पे बैकग्राउंड में ये डेटा कंज्यूम कर रहा है दोस्तों ये टेलीग्राम ऐप। हम इसको यूज नहीं करेंगे तब भी ये हमारा इंटरनेट डेटा खर्च करेगा, तो हम इसको ऑफ कर देंगे। अभी ऐसे जो ये अभी मैंने बताया ना, इस तरीके से आपको लगभग सारे ऐप में कर देना है। जो भी ऐप आपके इंटरनेट से चलते हैं उन सभी में आपको ये सेटिंग्स करनी है दोस्तों। इससे क्या है कि आपका बैकग्राउंड में इंटरनेट डेटा बिल्कुल भी खर्च नहीं होगा दोस्तों। आपको विश्वास नहीं होता ना तो आप एक बार इन ट्रिक्स को फॉलो कीजिएगा जो मैं आपको बता रहा हूं। अप्लाई करेंगे तो आपको पता लग जाएगा अपने आप ही कि आपका इंटरनेट डेटा कितना बच रहा है और कितना चलेगा। लगभग आपका दो घंटे में हो जाता है ना दोस्तों खर्च, तो ये पूरे दिन चल जाएगा आपका इंटरनेट डेटा। क्योंकि आप यदि किसी ऐप को यूज नहीं करेंगे तो दोस्तों वो इंटरनेट को कंज्यूम ही नहीं करेगा। तो आपको ये सारे काम कर लेने हैं जो मैंने बताए। अब दोस्तों एक काम और करना है, आपको सेटिंग्स में जाना है। अब सेटिंग्स में आप चले जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है नेटवर्क एंड इंटरनेट, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए डेटा सेवर का ऑप्शन मिलता है आपको, यहाँ आप देख लीजिएगा।
दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे। अब इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे ऑफ मिलेगा दोस्तों, तो आपको यहाँ पे ऑन कर देना है। अब आप तो ये सोचते होंगे कि डेटा सेवर से यहाँ पे हमको कुछ भी फायदा नहीं होता, लेकिन दोस्तों यहाँ पे फायदा होता है दोस्तों। जब आप अपने फ़ोन को बंद कर देते हैं ना, तब कोई भी ऐप रन नहीं होता है, और यदि कोई ऐप रन होगा तो वो इंटरनेट से होगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपका डेटा सेवर ऑन है। तो डेटा सेवर का मतलब यही है कि आपका नेट खर्च नहीं होगा दोस्तों बिना फालतू के, आपका फालतू में कोई भी डेटा यहाँ पे कंज्यूम नहीं होगा यदि आप इसको ऑन कर देंगे तो। तो ये काम तो आपको करना ही करना है दोस्तों। अब इसके अलावा एक चीज़ और बता देता हूँ दोस्तों, आपको प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाने के बाद में यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है, नेटवर्क प्रेफरेंसेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे ऑटो अपडेट ऐप्स पे जाकर के आपको डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पर क्लिक कर देना है, जो मैंने ऑलरेडी कर रखा है। आपको तो यहाँ पे ओवर एनी नेटवर्क या ओवर वाईफाई ओनली इस पे क्लिक मिलेगा, लेकिन आपको डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स इस पे क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपके फ़ोन में यदि 100 ऐप है, लगभग 100 से ज़्यादा ही होते हैं दोस्तों, लेकिन फिर भी 100 ऐप है, तो 100 ऐप में से 10 ऐप तो ऐसे मिलेंगे जिनमें दोस्तों आपको डेली अपडेट मिलते हैं। और यदि आप यहाँ पे ऑटो अपडेट पे क्लिक कर देते हैं तो मान लो कि 10 ऐप भी यदि 20-20 एमबी के हुए तो 200 एमबी डेटा तो आपका वैसे ही खर्च हो जाता है डेली, क्योंकि वो अपडेट होते रहते हैं दोस्तों। तो आप यहाँ पे डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पे क्लिक कर दीजिएगा। यदि आपको किसी ऐप को मैनुअली अपडेट करना है तो आप यहाँ पे सर्च ऐप में और जिस भी ऐप को यहाँ पे अपडेट करना है उस ऐप को सर्च कीजिएगा और सर्च करने के बाद में आप उसको यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं, कोई सा भी ऐप। यहाँ पे आप जाएंगे और जैसे आप यहाँ पे मैं गूगल फोटोज ऐप को अपडेट करना चाहूँगा तो इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पे ओपन की जगह पर अपडेट का ऑप्शन मिलता है, तो वहाँ से आप अपडेट कर सकते हैं यदि ये गूगल फोटोज ऐप आपके फ़ोन में काम नहीं करता है तो। तो ये काम आपको कर लेना है दोस्तों। और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपके फ़ोन का इंटरनेट डेटा बहुत बचेगा। और एक काम और कर लीजिएगा जिससे दोस्तों आपका इंटरनेट डेटा बहुत बच जाएगा दोस्तों, क्योंकि आप व्हाट्सअप चलाते हैं तो जैसे मैं यहाँ पे व्हाट्सअप पे जाऊंगा, व्हाट्सअप पे जाऊंगा तो दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे, सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे स्टोरेज एंड डेटा ये ऑप्शन दिखता है, चैट्स का दिखता है, तो स्टोरेज एंड डेटा पे क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पर आप देखिए when using mobile data ये ऑप्शन यहाँ पे मिलता है। तो आपके क्या ये सारे इस तरीके से आपको यहाँ पे ऑन मिलेंगे दोस्तों। यहाँ पे आप देखेंगे ना इस तरीके से ऑन मिलेंगे आपको जब आप जाएंगे सेटिंग्स में इस तरीके से देखेंगे तो आपको क्या करना होगा, इन सबको यहाँ पे ऑफ कर देना है। तो आप ऑफ कर देंगे तो दोस्तों मान लो आपने व्हाट्सएप पर काफ़ी ग्रुप्स में ऐड हो रखे हैं, तो ग्रुप्स में आपको पता है कि काफ़ी सारी वीडियोस फोटोज़ कोई भी सेंड कर देता है, तो दोस्तों वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे डाउनलोड होती रहती है और आपको उनकी ज़रूरत ही नहीं होती है। तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको बता दूं कि जो डेटा कंज्यूम करता है व्हाट्सअप करता है, क्योंकि व्हाट्सअप पर काफ़ी सारे ग्रुप्स में आप ऐड होते हैं और वहाँ पर फोटो वीडियोज बहुत सारी आती है और जो फोटो वीडियोज आती है वो दोस्तों इंटरनेट डेटा से ही डाउनलोड होती है और वो आपका मान लो एक जी बी में से तो पाँच सौ छः सौ एम बी डेटा तो ये व्हाट्सअप ही कंज्यूम कर लेता है। तो इसको यहाँ पे ऑफ कर दीजिएगा, जैसे मैंने आपको बताया उस तरीके से। उसके बाद में आप देखिएगा आपका इंटरनेट डेटा कितना बचता है। आप खुद बोलेंगे कि यार वास्तव में बहुत शानदार ट्रिक बताई है मैंने। तो जाइए और इन ट्रिक्स को फॉलो कीजिए। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा। फेसबुक इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो वहां भी आप हमें फॉलो जरूर कर लीजिएगा।